चाहिए जी तो शुरू करते हैं फिर विस्मलारमान रहीम तो हम लोग ने आज आज आपका जो मौक का डिसकॉशन है मौक का पेपर हुआ था उसके हमने डिसकॉशन करनी है वी स्टार्टेड हमने थोड़ा सा पहले भी एक कोशिश की थी वैकर हम करनी सके थे इंटरनेट कनेक्शन की वज़र से एक दो तिन पहले तो फिर मैंने स्टार्ट ही नहीं किया था और तो मौक का पेपर जो है वो आपको मिल चुका था क्वेशन आपने इसमें देख लिए होंगे उसका स्लूशन भी मैंने अप्लोड कर दिया है आपके अलमस पे ठीक है तो काफी चीज़ें तो ऐसी है कि अब एक गंटे के अंदर हम इतना सब कुछ तो डिसकॉस नहीं कर सकते हैं जो मोटी मोटी बाते थी हर उसके अंदर पर्टनरशिप का स्वार तिकत अब पार्टनरशिप के बारों में इतनी बात आप सबने जहन नशीन कर देनी हैं पार्टनरशिप का कवेश्चिन मोटच के अंदर थोड़ा सा आउट बनाया गया था और ये एक क्वेश्डि है इसके उसे ल्भिन की टाली गैऻ मिश्ट क make sure कि अगर तो आइकाप जो है वो एक्स्ट्रा चीजें भी टेस्ट कर लेता है जो के हमारे estimation के साफ से जादा से जादा एक्स्ट्रा जो है जो हमें लगता है कि वो यह चीजें टेस्ट कर सकता है even though these are not in intro के चले बस तो हमने वो चीजें भी इसमें डाल दी थी ताके यह हो के at least mop के थूँ आपको थोड़ी बातें बिल्कुल बिल्कुल general reserve goodwill की raising or writing off यहां पर यह revaluation game कि सहां से आ रहा है 5,000 का यह सारी चीजें आपके F1 के syllabus में मूव हो चुकि है लगन क्योंकि कोई ICAP ने कोई parameters as such कोई define नहीं किये वे and ICAP has this policy of testing out of syllabus चीजे इन इंट्रो का paper तो उसके हमने का कि मॉप के थूपर हमने चोटी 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 points जो है ना मतलब उनको as a lecture as a whole अगर हम सुझाते हैं इसमें there are more there are so many things to consider अगर हम इसको as a lecture पढ़ाते हैं आपको तो उसमें फिर वही F1 वरी सारी चीजें हमें पढ़ानी पढ़ जाती हैं अब मॉप क्यों है हमने इसको छोटी चोटी बातों को इसमां से डाल दिया कि बस यह जो बाते हैं यह हम आपको बता देंगे समझ आगई बात तो ठीक है नई समझ आई इस टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी बागी सारी चीजें जो हमने की हैं उनको एटलीस आप पका करें आप देखेंगे कि आउट ओफ टोटल ऑफ यह 15 मार्क जो चीजें आपको यहाँ पे आउट गिवन है ना उसके इतने मार्क मनदब सारे मार्क विस्थ वी आपको ऐसा तो नहीं कि आपको पूरा को पूरा सवाल ना आता हौँ इसमें काफी चीजें यह जो हमने इसकर ली गे तो आउट टोटल ऑफ 15 मार्क अगर आपको चे मार्क साथ मारक का आपको पेपर क्वेस्थ यह तास गुड रही तो आउट ओफ टोटल ऑफ 15 मार्क इतनी बातों मैं आपको गैरंटी से पर सकती हूँ कि हमने 6-7 मार्क का जो इसमें सारी चीजें ना इंका शहाँ डेट मार्क भी बन स चीज को अजीक है अगर solve snatch trip that. आना चीज है वो तो आप ठीख ठीख करें ठीक है तो अगैं एक इसमें यह वाला question था जो थोरा सा out था तो इसलिए हम इसको पहले discuss करेंगे question वुचिंट हुआ है कि जाजवब अबार्श परिंपर्शिक परफिस अबरशेंग आप टु फो टॉटी योज सोला वर्स एपर जैजवग रूपय वजिकाट अब आगजर्शन नी हो रा कोही दिशन नी हो रहा और कोई दिटार्मनेट नी अगरा कोई डिक्ट नी हो रहा वरके क्या रहा हूँ partnership structure में change किस समका रहा है वो profit and loss sharing ratio change हो रहा है कौन से rate पे change हो रहा है April 1, 2016 आपने ये बात पड़ी आपके दुमाँ में को रहा है माइन बन जाना थी इच्छा इसका मतलब यह हुआ कि हमें profit and loss appropriation account दो periods का बनाना पड़ेगा पहला period जो है वो 1st January से लेके 31st March तक का होगा दूसरा period जो है वो April 1 से 31st December तक का होगा अब जो residual profit बचेगा पहले तीन महीने का उसको हमने divide करना है 1 is 2, 3 is to 2 में और जो remaining 9 months का residual profit आएगा उसको हमने divide करना है 1 is to 1 में ठीक है आगे आपे जाजब invested of further capital of rupees तूलाक सिटी थाज़न सूचेपन 1st April 2016 तो अभी यहाँ पे क्या situation है आपके पास fixed capital account maintain हो रहा है कैसे बदा चला क्योंकि आपके पास current accounts भी है तो अब आपने क्या करना है इस साल during the year 1st April कोई इस date पे आपके पास PSR चेंज़ हो रहा है उसी date पे जाजब ने क्या decide किया कि मैं further capital की investment भी करता हूं तो यह धाई लाक लुपे कहां पे नज़र आने से हैं आपको capital account कि आने चीक है साथ ही मैं इसके solution कोल देती हूं अगर आप ज़रा requirement पे नज़र डालें तो requirement में यह कुछ लिखा है columnar form ठीक है partners capital accounts and partners current accounts in columnar form for the year ended December 31st 2016 अब यह columnar form क्या है इसका मतलब यह हुआ कि आपने T account form में तो यह accounts नहीं बनाने columnar form में बनाने का मकसद है इस तरीके से क्या हो गया यह अब जिसमें आप आपने क्या किया partners capital accounts दो ही columns आ रहे हैं जाजब और अपास यह तो दो आने ही आने च्छेला हो क्या रहा है capital account के अब आपको क्या करना है अगर T account बनाते तो यह brought down काहां पर आते credit site पे during the year जाजब ने further capital investment की धाइला की अगर तो यह T account form में होता तो धाइला का credit करते capital account के अंदर यहां पर आपने धाइला को credit करना है तो simply क्या करेंगे ओपनिंग में add कर देंगे आपने ओपनिंग balance शो किया है positive में this represents credit balance और नॉर्मल balance credit balance और दसको positive में show रख करें आपने इसमें कोई चीज credit की है यानि कि इसमें हम add करेंगे यह जो आपके पास answer आ रहा है ना one lakh और one million और छे लाग यह basically क्या है यह carried down है यह सारे काम करने के बाद अब देखें capital account के अंदर कोई और movement तो आने नहीं है capital account जब आपके पास इतना का scenario हो कि fixed capital accounts maintain हो रहे तो तो सिरफ दो ही transactions है तो कि यहां पर आ सकती है जिसमें से सिर्फ एक ही transaction अकर हुई है during the year ठीक है नहीं reason इसका यह नहीं है कि biggest your fixed capital account इस लिए columnar format प्रेजेंटेशन है अगर आपका fluctuating capital account भी columnar format में बनाया जा सकता था ऐसी बात थोड़ी है columnar form में बनाना इस प्रेजेंटेशन T accounts के बजाए अब हम इसमें लिखा हुए कि आपने columnar format में बनाना है तो अगर तो fluctuating capital account भी तो तब भी हम इसको columnar format करते बस difference क्या होता जो चीज credit करनी होती वह यहां पर add होती जो चीज debit करनी होती इसको वहां पर हम minus करते ठीक है इसको भी देखते हैं तो capital account में इसके इलावा से कोई और transaction ही नहीं अब आस ने कोई further capital investment नहीं की जाजब ने जितनी की तो अगर आपको carry down निकालने को कहा जाता है तो आप क्या क रहा है goodwill of the firm was assessed at two years purchase of every process of the following year और आपको इसने पिछले सालों की profit or losses दे दिये हैं हमने किया वाई यह काम आखिर में इसने statement mention कर दी कि profit zero marks तो नहीं बिलेंगे format के एक या दो marks कट सकते हैं ठीक है format के एक या दो marks कट सकते हैं ideally and professionally speaking working के marks आपको मिर जाने चाहिए ठीक है और क्यूंगे paper आपके जो है और चाहिए चाहिए अच्छी बास होती है कि अगर आपने काम ठीक किया है अगर थोड़ी बास पढ़ने से गरवर हो रही तो आपको इस working के marks तो पूरे पूरे मिल जाने चाहिए तो यह बात हम कट चुके में क्लास में हैं हमने क्या बात बोली है कि अगर कोई अगर मैं आपको यह कहूं कि इस 1250 000 में एक एक्स्टा ओडरी प्रॉफिट भी शामिला दो मिलिया नहीं दो लाग का अगर करेंगे इसको निकाल देंगे आप कहेंगे कि अगर यह एक्स्टा ओडरी प्रॉफिट ना कमाया होता तो क्या प्रॉफिट होता वह था 1050 तो क्यालेशन में देखें हैं 1250 000 में से माइनस हुआवा है दो लाग की अमाउंट ठीक है फिर 120,000 माइनस हुआवा है यह लॉस था दूसरे साल का तेन आश्री से बादल माइनस होगा और प्लस होगा तीसरे साल का प्रॉफिट डिवाइड बाइड बाइट इंटो तो यह पर कैलकुलेशन के बाद उसका क्या होता है क्या करना चाहिए क्या डबल इंट्रीस पास होती है वह हमने नहीं की वी और इंट्रो की चलेबस से उसने अच्छी निकाल भी दिये लेकिन अब इसके थ्रू हम थोड़ा सा समझ लेते हैं कि अक्तिलिक किसा होता क्या है का काम नहीं करते हैं कभी भी नहीं करते हैं आपने कभी अपनी क्यारिंग अमांस को कंपेर करना ही रही है मार्केट वाल्यू से लेकिन कभी हल्चल मचती है तो जाके आप एंपर कंपारेशन करते हो तब आप रीवालेशन गें या लॉस निकालते हो हालांकि उससे पहले उससे पहले आपके carrying amount कुछ और थी market values एक सार पहले भी different हो सुथी है, दो सार पहले भी different हो सुथी, एक दिन पहले भी different ही लेकिन आप में कुछ किया नहीं था उपका. जैसे ही partnership structure में change आया, तब जाके आपने इस बात को calculate किया कि भी कितना difference है, right? अब जिसना revaluation gain निकला, क्या करते हैं, हमने आप मैंना को क्या बताया है, उसकी मैंना आपको accounting बता दिये, हम क्या करते हैं, उसको कहते हैं कि जी आपके जो old profit sharing ratio है, आप उसमें उसको divide दे कर देते हैं, अनि कि benefit देते हो अपने partners को कि आपकी मेनस की बज़र से हमारे assets की value, fair value जो है, वो जादा है, current carrying value काम है, तो हम असको benefit दे रेते हैं, अब goodwill भी basically क्या है, partners की मेनस की वज़र से अच्छी reputation develop हुई, जिसकी value हमने क्या determine की, 1820000, आज के दिन, यानि के कौन से दिन हम यह बात करेंगे, change in PSR वाले दिन, change in partnership structure वाले दिन, तो 1st April 2016 को हम यह कहेंगे, कि इससे पहले तो हमने good reputation का कोई accounting की ही नहीं थी, हमने उसकी कभी उसको lift नहीं कराई थी, आज के दिन हम लगों ने इसकी calculation की, हाला कि good reputation was there before as well, है ना, good reputation तो आपकी काफी एससे है, लेकिन उसके बारे में accounting उसकी हमने कभी नहीं की थी, आज के दिन हमने क्या कर देना है, benefit दे देना है अपने partners को, कि आपने बिरकुल goodwill, बचे goodwill की बात के रहे हैं हम लो, अभी हम goodwill की बात के रहे हैं, उसको मैंने link किया है, revaluation gain से और या loss से, कि जिस तरह हमने change in partnership structure वाले दिन, revaluation gain या loss का benefit या loss जो हमको distribute कर दिया partners को old profit sharing ratio में, इसी हमने goodwill की calculation करनी है, और हमने उसका benefit distribute कर देना है, partners के accounts के अंदर, current accounts के अंदर, in their old profit sharing ratio, तो आपने क्या किया, brought down, यह लिखे में, question में given है, column ना form में कर रहे हैं, सिर्फ format के difference है, presentation का difference है, वरना काम सब वरसी में वही होगा, फिर हमने क्या किया, आपने इस दिन, यानिके 1st April 2016 को, जो date of change in PSR है, उस दिन पर आपने goodwill total निकाली, 1,0, कितना, 1,820, 1,820,000 आपने goodwill calculate की, और आपने यह, आप देखे, आपके पास 2 profit and loss sharing ratios है, एक आपके पास है 3 by 2, जो के old है, और दूसरा आपके पास है 1 by 1, जो के new है, ठीक है, हम यह कहेंगे, कि हमारे जो partners है, उन्ह पिछले सालों में किस rate को, किस ratio को follow किया, 3 by 2, तो जो पिछले सालों की मेनत की वज़ास से अच्छी reputation बनी है, उसका benefit भी हम किस ratio में divide करेंगे, 3 by 2 के ratio में, यानि कि क्या होगा, 1,820,000, multiplied by 3 by 5, यह चला जाएगा किसको, जाजब को, और 1,820,000, multiplied by 2 by 5, यह किसको चला जाए अब बास को, तो आपने क्या कर दिया, उनके current accounts को कर देना है credit, है ना, credit कर देना है, opening balances भी credit है, credit में कोई चीज credit होगी, तो वो चीज हम add करेंगे, यहां तक clear है बात, जी, मुसें, is that clear, ठीक है, अच्छा, फिर record आप भी सुन ले, अब goodwill के बारे में मैं आपको इतना heads up जरूर दूँगी, कि goodwill जो है, हम इतनी असानी से record नहीं करेंगे, ना, यहीं कि उसमें बड़े rules and regulations है, आपने इससे पहले कभी goodwill के बारे में सोचना भी नहीं था, आज के दिन अब आपने सोचा, अब अगर मैं आपको यह कहूँ, कि goodwill को आपने goodwill का benefit दे तो दिया, आप इसके देखें double entry क्या पास होई होगी, अगर मैं आपको double entry से बासतारा complete अगर सिनारियो दो, तो यहाँ पे क्या हुआ, goodwill आपका asset है, आपके लिए एक beneficial चीज़ है, आपने 1A200000 से goodwill के account को कर दिया, debit, और credit किसको किया, partners के current account को credit कर दिया, जाजब के account को credit किया, आपने, कितने से हमने किया था, 1A200000 multiplied by 3 by 5, और current account of Abbas, Abbas को आपने credit किया, कितने से, 2 by 5 से, ठीक है, आपने यह double entry अभी pass किया, यह जो हमने, मैंने से, अभी हमें सिर्फ current account बनाना था, goodwill का account से हमें बनाना नहीं होता, current account वो बांग रहा था, तो हमने current account को credit होते वे, दिखा दिया, अब आपने करना क्या है, बच्चे में यही त के थूर अपर ER कर लो, क्या processes का, कोई इसमें hard and fast rule नहीं है, revaluation gain का मैंने आपको थोड़ा बहुत concept दिया, उसी से relate करता है, उसी से, उसी की तरह का है, there is nothing, there is nothing majorly new about it, समझ में आ रहा है, तो ठीक है, नहीं समझ में आ रहा है, tension नहीं दे, इस पर time जाया मत करें, बागी सारी अपनी पकी करें, अला माले के, अला खैर करेगा, नहीं इंशाला आना नहीं चाहिए, यह आपके उसमें exam में, ठीक है, current account to credit हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है credit, अब एक बाद ज़रा वाट से सुनें, आपने goodwill को, या इसको कहते है goodwill को raise करना, यानि कि goodwill का आपने benefit अपने partners को दे लिया, आपने कहा कि जी, आपने इतनी मेनक किया, उसकी जैसे जो good reputation हमारी develop कोई है, उसकी total शकर कितनी है, 1,8,2,0,000, तो हम उसका benefit आपको दे रहे है, old profit sharing ratio में, ठीक है, यह काम आपने करना है, क्यूंकि divide करना है, आप इसको किस ratio में divide करें, old profit sharing ratio में, यानि कि 3 by 2, अब आपने करना क्या है, फॉरण से ही goodwill को write off भी कर देना है, यानि कि आपने goodwill को debit किया था, अब आप इस entry को reverse कर देंगे, कैसे reverse करेंगे, अब इदर देखने, goodwill को आपने फॉरण से ही क्या कर देना है, credit कर देना है, कितने से, पूरी amount है, तो आप एक second के लिए goodwill को क्रेजिट भी कर दिया, निकाल भी दिया, अब आपने क्या करना है, current account को पहले credit किया था, reverse करते हैं, current account को आपने debit करना है, लेकिन आप same figure से debit नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम same figure से debit करते हैं, exactly उपर वाली entry को reverse कर देते हैं, तो फिर entry पास करने को फायदा थोड़ी है, 000 को divide किया था, 3 by 2 के ratio में, अब आपने इसको divide करना है, 1 to 1 के ratio में, new profit sharing ratio कितना है, 1 by 1, तो आपने इसको 1 by 2 और 1 by 2, ठीक है, बात समझा रही है, तो अब थोड़ा बहुत तो effect पढ़ेगा, थोड़ा बहुत effect आपने लेकर आना है, अब again, क्यों इस ताह से क्यों कर रहे हैं ये पूरा का, पूरा है, fair 1 का है, इसलिए हमने पूरा नहीं पढ़ाना, पूरा आपने पढ़ना भी नहीं है, इतनी बात अगर समझ में आ गई, जो कि इतनी, मतल़ मुश्किल बात नहीं है, आपने goodwill को raise किया, आपने current account को credit किया, पहले old profit sharing ratio में इस figure को आपने divide किया, और आपने credit किया था, इसको यहाँ पे आपने add कर दिया, अब अगर आप इसमें आप कोई चीज अबा को क्या करनी है, 1-2-0, इन दोनों का total करेंगे, 1-2-0 निकलता है, अब आपने इस 1-2-0 को debit भी करना है, current account में, in new profit sharing ratio, यानि के 9-10 और 9-10, तो आपके पास, अब आप कॉल reconciliation statement नहीं बनाया था, कि अगर आपके पास creditors का reconciliation statement है, तो उसमें normally चीज़ें credit हो रही होती है, लेकिन अगर उसमें कोई 30 debit आजएगे, तो आप minus form में दिखा दोगे, exactly वही वाली चीज़ है, 2-20 credit balance, उसमें 1-0, 9-2 पहले credit किया, और 9-10 debit भी कर दिया, तो 9-10 minus होते वे दिख गिया, ये दोनों चीज़ें, ये दोनों figures वही, 1-8-2-0-000 का ही break-up है, credit हो रहा है, old profit sharing ratio में, debit हो रहा है, new profit sharing ratio में, बस, इतनी इसी बात है, यहां तक clear है? चलें, आगे आते हैं फिर, जाज़र बन अबास continue to receive salaries of 18,000 and 15,000 per month, बहुत असाना से पार्ट था, at least ये वाला तो आप कर सकते थे है, रांग से, तो पूरे साल जाज़र को कितनी salary मिली? 18,000 multiplied by 12, अबास को कितनी salary मिली? अक्रूव ही उसको कितनी? 1,80,000, यानि के 15,000 multiplied by 12, यहां तक clear है? फिर आगे आते हैं, बोज partners are allowed interest on capital at 5% per annum, ठीक है? अब अबास के case में तो कोई मसला नहीं है, अबास का तो, उसका तो opening capital भी 6,00,000 था, डिरिंग ने इसने को, इसने adjustment भी नहीं की, तो आप 6,00,000 पे सीधा बास किसकी कह रहे हैं अब ही हमना, जाजब की, अब जाजब ने क्या किया था? जाजब ने पहले तीन महीने तो उसका capital balance रहा था, 7,50,000, है ना? फिर उसने 1st April को further capital investment भी कर दी, रैट? तो इसका क्या मतलब हुआ? पहले तीन महीनों के लिए, 7,50,000 multiplied by 5% multiplied by 3 by 12, यह रेखे यहां पर मैंने working भी की वी है, कोलन से पहले जो बास working हुई भी है, यह working हुई भी है, 31st March तक की, और कोलन के बाद जो working हुई भी है, यह हुई भी है, remaining 9 months की, तो आपने जाजब ने तीन महीनों तक जाजब का capital balance कितना रहा था? 7,50,000, तो 750 पे 5% उसके पर 3 by 12, और जो remaining 9 months उसमें उसका balance कितना हो गया था capital का, क्योंकि उसने 1st April को further capital investment कर दी, तो अगले 9 महीनों के लिए 1 million पे उसको 5% मिलता रहा और उसको भी हमने naturally सी बाते proportionate करना है, 9 by 12, तो जब आप पूरे साल की calculation करते हैं, तो वो आपके पास figure आती है, इन दोनों को add करने के बाद, 46875, ठ credit कर दिया, यानि के add होतावा दिखा दिया, यहां तक clear है, अब आगे आते हैं, 1st April 2016 पे वो क्या कह रहा है, one of the motor vehicle or partnership business having a carrying value of Rs. 30,000 has been taken over by DAZIB at accreed price of Rs. 35,000, अब यहां पे देखें, revaluation, gain या loss, क्या चीज़ होती है, business के नजदीक उस asset की value कुछ और थी, है ना, और market के नजदीक, यानि के fair value उसकी कुछ और थी, अब यहां पे भी क्या हो रहा है, यहां पे भी similar situation हो रही है, business के नजदीक, उस motor vehicle की value कितनी थी, 30,000 की थी, लेकिन जाजब ने, जब वो motor vehicle ली, तो उसने क्या बात बोली, मेरे नजदीक इसकी value कितनी है, 35,000, are you getting my point, तो 5,000 यहां पे क्या situation हो गई, 5,000 is your revaluation gain, कि carrying amount उसकी 30,000 थी, agreed amount, अब यहां पे हम dispose of नहीं करें, यहां पे हम asset को market से compare नहीं करें, हां लेकिन कोई दूसरी party ज़रूर involved हो रही है, एक तो business है और एक owner आगया, owner कह रहा है कि ठीक है, business के नजदीक इसकी value होगी 30,000, लेकिन मैं इसको take over कर रहा हूँ at 35,000, तो पहली चीज़ तो यह होगी, drawing, बच्चे, revaluation वैसे जो IS-16 वाली, fixed asset वाली revaluation है, वा आपके intro में नहीं है, तो accumulated depreciation में क्या करना है, उसका वा आपके intro में है ही नहीं, वो तो एक अलगी चीज़ है, यहाँ पर तो partnership के case में revaluation, change in partnership structure के case में revaluation बिलपो simple तरी करगा, आपको उसमें को नहीं consider करना, ठीक है, उसमें आपको netbook value ही given होगी, उसमें accumulated depreciation को क्या करेंगे, cost का अलग से क्या करेंगे, कुछ आपको वो नहीं करना, that is not of your concern, आपने सिरफ value को increase या decrease करना है बस, ठीक है, तो अब आपने क्या करना है, आपने यह कहना है, कि जो आपका asset take over, आप देको यह drawings है, यह drawing है, जाजब आपका take over कर रहा है motor vehicle को, तो पहले कीस को यह है, कि आपने drawing को debit करना है न, current account में debit भी तो करना है drawing को, अब सवाल यह आता है कि drawing को किस figure पर दिखाएं, 35 पर या 30 पर, तो हमें agreed price पर दिखाना है, भले यह कम हो, भले जाद हो, ठीक है, तो हमने क्या कर दिया, 35,000 से हमने drawing दिखा दी motor vehicle की, हमने यह यहाँ पर debit कर दिया, याने के minus sign मेंस को दिखा रहेंगे, फिर बारी आती है revaluation gain की, अब यहाँ पर gain on disposal है, यह तोड़ा सा misleading हो जाएगा, motion non current asset भी तो withdraw हो सकता है, owner drawing कर नहीं सकता, नहीं नहीं नहीं, original थोड़ी, original तो मैंना आपको क्या बुलावा है class में, मैंना आपको यह बुलावा है कि अगर drawing के case में, original capital में से drawing हो रही होगी तो वो mention करेगा, जहाँ पर कुछ mention नहीं होता हुआ हम कहते है, drawing यी current account वाली drawing है, तो current account में show करेंगे ना, ठीक है, by default drawing सारी के सारी वो वाली होगी तो current account में आनी है, अगर इस capital account वाली drawing होगी तो वो mention करेगा, इस पर interest नहीं है, interest का से सिनारियो ही नहीं है ना, question में कहीं लिखाव है कि interest on drawing this charge है इतना, नहीं, तो आप नहीं करोगे charge, सिर्व interest on capital है, अब revaluation gain कितने का है, मैं 5,000 का revaluation gain आया, कि आपके business के नजीक इसकी value थी 30,000, और आपके partner के नजीक इसकी value थी 35,000, 5,000 के आपकी मतब जादा आपने value करनी है, तो 5,000 का आपने revaluation gain भी book करना है, current account में किसमें show करेंगे, इसको old profit and loss sharing ratio में हमने इसको divide कर दिया, new profit sharing ratio सिर्व use होगा write-off के case में बाद, ठीक है, तो gain आपने book किया, किस ratio में, old profit sharing ratio ने के 3 by 2, ठीक है, अब बारी आती किसकी, अच्छा, अब Zain की जो बारी है, इसकी बारी आईगी बाद में, current account से इसका कोई तालुक है भी नहीं, क्यों नहीं है, क्योंके Mrs. Zain आपके partner थोड़ी थे, right, Mrs. Zain तो आपके manager थे, उनका तो किस्ता होगा, ये profit analysis का related तालुक है, आगे आज जाए, as on 1st April 2016 भी है, हर बाद 1st April 2016 क्यों कर रहा है, चुनके change and partnership structure 1st April 2016 को आ रहा है, profit and loss sharing ratio 1st April 2016 को आ रहा है, ये कि structure आपके इस date पे change हो रहा है, ठीक है, तो इस date पे general reserve के बारे में, वो mention कह रहा है, अब general reserve क्या होते हैं, F.A.R.1 में आप इसको detail में देखोगे, ठीक है, देखें नहीं होता क्या है, अब देखें, नॉर्मली हम क्या करते हैं, SOCI बनाया, उससे profit की figure आ गई, पिर हम profit and loss appropriation account बनाते हैं, और जो net profit होता है, SOCI वाला, उसको one form, in one form or the other, हम distribute कर रहे होते हैं, partners की दर्मयान हैं, उसी की पर आप appropriations दिखा रहे होते हैं, उसको distribute होता हुआ दिखा रहे होते हैं, यानि कि हम interest on capital दे देते हैं, हम salary दे देते हैं, bonus दे देते हैं, पर share of profit जो बचता है उसको, share of profit में distribute कर देते हैं, यानि कि ultimately business के पास zero profit बचता है, वो सारा का सारा, आपके partners की account में distribute कर देता है, अब होते हैं, किसी point in time पे या किसी साल में, partners ये decide करें, कि हमने पूरा का पूरा net profit, SOCI वाला net profit, पूरा का पूरा distribute नहीं करना, कि अगर let's say, 10,000 रुपे का इस साल, हमने profit कमाया है हमारे business ने, तो उसमेंसे हम, जो है वो साथ हजार distribute करेंगे आपस में, इंट्रोसंट के अपरिल के फार्म में, सालिए के फार्म में, share और profit के फार्म में, और जो remaining 3,000 है ना, उसको business में ही रहने देंगे, यानि के 10,000 में से, 7,000 को credit हो जाएगा current account के अंदर, in one form or the other, और जो remaining 3,000 है, उसको हम credit कर देंगे, एक नए account के जिसका नाम होगा general reserve, अब होगा क्या, इस date पे वो ये क्या कह रहा है, कि 1st April पे, पिछले सालों का जो undistributed profit है ना, unappropriated profit, वो profit जो के partners ने decide किया था, कि हम अपने current account में नहीं लगे जाएगे, ना interest हम capital के form में, ना salary के form में, ना share of profit की form में, वो कितना पढ़ाव है भी, 15,000, हमने करना क्या है, change and partnership structure वाली date पे, इस profit को भी distribute कर देने, इस reserve को भी distribute कर देने, तो goodwill distribute की, लेकिन साथ ही write-off कर दी, revaluation gain distribute किया, old profit sharing ratio में, और साथ ही हमने general reserve का पैसा भी distribute कर दिया, यानि के 15,000 को भी हमने divide कर दिया, 3 by 2 में इसको हमने current account को कर दिया credit, profit था ना, पिछले सालों का वो profit जो अपता है current account में नहीं गया वा था, हम अब ले जाएंगे उसको, ठीक है, यहां तक clear है, आगे आजएंगे अब इस वाली की यह जो बात कर रहा है, यह भी आपके share of profit से related आप नीदे ज़रा सबसे आखरी point पर आजएंगे, इसमें drawings की बात रही है, इन addition to salaries, partners withdrew the following amounts in cash, तो इसका मतलब यह हुआ, कि partners ने ये figures तो cash में withdraw की ही की हैं, इसके साथ-साथ उन्होंने अपनी salary भी withdraw कर ली, है ना, यह लिखा गए, तो आपने पहले क्या किया, आपने salary इनको दी, यानिके इनकी current account में credit किया, और फिर आपने उनकी drawing भी दिखा ली, कि जित्री भी उनकी salary बनती थी ना, वो सारी की सारी इन्होंने withdraw कर ली, तो एक तो drawing हो रही है salary की, और दूसरी drawings किसकी हो रही है, यह जो इन्होंने अलग से आपको cash दिया गए, 50,000 और 20,000, ठीक है, यह बहुत संपूल से चीज़ थी, इसमें कोई extra बात नहीं हुए भी, अब आते हैं अपने residual profit share और profit की उपर, बागी सारा काम पा हमने कर लिया, इस वाले point पर आएं, the profit for the year ended December 31st 2016, amounted to Rs. 747000, after providing for the partner's salaries, क्या मतलब हुआ, कि यह जो profit है, यह आपका straight away SOCI वाला profit तो ही नहीं, इसमें क्या minus हुआव है, one of the appropriations दिटाब कोई भी है, और वो कौन सी appropriation है, partners की salary, अब यह twist टेक डाल दिया उसमें, इसमें कोई नहीं बात नहीं है, आपको यह बात पता है कि profit and loss, residual profit निकालने के लिए, हमें एक working में भी profit and loss appropriation account बनाते हैं, profit and loss appropriation account का starting point क्या होता है, SOCI वाला net profit है न, 747000 SOCI वाला net profit तो ही नहीं, क्यों, क्योंकि इसके अंदर partners की salaries को minus कर दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, हमें इसमें less हुआ है, हमें add back करना है, less तो करेंगे, लेकिन वालक से करेंगे न, पहले हम ज़रा starting point पर तो पहुंचे, पहले ज़रा हम starting point पर तो पहुंचे, 747000 उसने profit आपको question में दिया वाय है, इसमें हम क्या कर देंगे, add back कर देंगे दोनों partners की salary, और वो total कितनी बनती हैं, 21600 प्लस 1,80,000 यानि के 39600, हम कहलेंगे ये इस figure में minus हुआ गए न, तो अगर हम minus करने से पहले वाली position पर आज़ें, तो वो क्या आजएगी, 1143000 ठीक है, तो जो SOCI में profit आ रहा था, वो कितने का आ रहा था, 1143000 इसमें से इसने 39600 को minus किया, और हमें answer इसका बताजे कि ये जी है, figure 747, अब इससे जो करना है करें, ठीक है, तो हमने work back करके, हमने का हमें बनाना है profit and loss appropriation account, लेकिन appropriation account बनाने के लिए, हमारे लिए starting point क्या होता है, SOCI वाला net profit क्या था, वो था 1143000, अब आपको ये बात पता है, कि पूरे साल में, पहले तीन महीने कोई अलग ratio यूज होगा, residual profit के लिए, आखरी नौ महीनों के लिए, अलग ratio यूज होगा, residual profit के लिए, आपने सबसे पहले क्या कर दिया, 1143000, जो के total profit है, पूरे साल का, उसको आपने 3 by 12, और 9 by 12 कर दिया, ये हो गया कम, ठीक है, यहांदा clear है, इसी figure को, ये वाली जो figure है, इसको आपने 3 by 12, और 9 by 12 कर दिया, ठीक है, फिर हम आते हैं और आगे, पहले अब देकों, ZAN, ZAN कब से hire हुआ है, ZAN was hired as a manager on 1st April 2016, तो पहले हम बात कर लेते, 1st April 2016 की पहले वाली position पे, ठीक है, तो 285, 750, यह आपके पास profit आ गया, इन 3 महिरों में, total salaries आपने कितनी accrue करनी है, 18,000 multiplied by 3, plus 15,000 multiplied by 3, आंसर आता है 99,000, यह पहली appropriation आपने अब record कर ली, minus किया वे देको यहांपे, यहांपे हमने क्या किया था, salary को पहले add back किया था, यहांपे minus करेंगे, naturally सी बात है, appropriation दिखानी तो है, ठीक है, लेकिन starting point निकालने के लिए, हमने इसको add back किया, कि पहले हमने पता से चले, कि SSCI वाला profit कितना आया था, ठीक है, आगे आजे हैं, फिर हमने क्या निकाला है, यहांपे interest on capital, तो पहले तीन महीनों में, जाजब को कितने capital पे interest मिल रहा था, 7,50,000 ठीक है, और अबास को 6,00,000 पे मिल रहा था, तो 7,50,000 x 5%, x 3,12, लास 6,00,000 x 5%, x 3,12, सानी working मीचे हुई भी है, तो इस particular period में, interest on capital कितना बनता है, वो बनता है 16,875, इन figures को इसमें से minus करेंगे, residual profit आएगा 16,9,875, और इसको आपने divide किया 3 by 2 के ratio में, पहले तीन महीनों की कहानी को होगी खत्म, अब आफरी तीन 9 महीनों पर आते हैं, अब हो क्या रहा है, जो Zain को salary मिलेगी, वो मिल रही है, वो अजीब वाले scenario से, Mr. Zain was hired as a manager on 1st April 2016, at a salary equal to 3% of the profit remaining after charging such salary, तो हमारे पास profit before charging such salary, अब इसमें हम यह assume कर रहे हैं, जो के valid assumption है, के अभी तक हमारे पास जो profit आया है न, 1143000, अभी तक इसमें से Zain की salary को deduct नहीं किया हुआ, बिल्कुल छीक, commission वाला formula, अब मुझे बार बताएं, Zain को आपने hire किया 1st April 2016 से, तो क्या उसको पूरे साल की profit के basis पे commission मिलेगा, नहीं न, उसको तो जितना period उसने काम किया है, और उस period में जितना profit कमाया गया है, उस profit के basis पे commission मिलना चाहिए, तो ये काम काम कर चुके है न, हमने profit को अपने divide कर दिया हुआ, अब हम इसके basis पे उसको वो दे देंगे, commission देंगे, कितना आएगा, 857250, that is this figure, multiplied by 3, divided by 103, आपने ये figure minus कर दी, अब जो आपके पास profit आएगा, that is ready for appropriation, salaries, कितनी है, again, simple calculation है, उपर formula में भी आपको नज़र आ रहे है, इसी तरह interest on capital calculation नीचे वे भी है, residual profit आगया, इसको half and half divide किया, और आपने इन figures को यहाँ पे credit होते वे भी दिखा दिया, यह जो अब आपके पास balance आएगा, यहाँ पे जो answers आएंगे, यह in other words, अगर आप three account बना रहे होते हैं, तो आपके carried down की figure, 715441 और 336591 आती, ठीक है, यहाँ तक clear है बात, जितनी बात समझ में आ गई, ठीक है, अब हम उस पे से जादा time नहीं लगाएंगे, और लगाना भी नहीं ठीक है, अच्छा, एक तो यह वाला question था, जिसमें थोड़ी सी जो है, वो मुश्किलात आई थी, regular students को भी, question number five, बहुत असान सा था, इसमें तो कोई ambiguity वाला सवाल ही नहीं था, जूंकि इसमें day books के बारे में बाती नहीं होई थी, तो इसमें suspense account आपका create होके, close भी हो जाना चाहीँ था, अराम से, अब जरा आप आजाएं, final account वाले सवाल पे, फरान खान वाले, ठीक है, इसके अंदर fixed assets वारा जो part है ना, ये शायद आपको थोड़ा मुश्किल लग रहा हो, हाँ जी, अगर मुश्किल लग रहा था, तो बताएं, discuss करते हैं, पूरा तो नहीं obviously नहीं करेंगे, फिरव इसके इस portion को करेंगे, provision for stock of solacens, पहले तले मैं आपको बता जेती है, अब इसमें एक और चीज थी, जो कि F.R.1 के syllabus किया है, और वो है provision for obsolete stock, ठीक है, provision for obsolete stock, अब ये क्या चीज है, जिसना provision for doubtful debts होता है न, provision for doubtful debts क्या चीज थी, contra asset था, है न, एक कौन से asset की value को कम करता है, debtors की value को कम करता है, ये होता क्या है, हमें future में doubt होता है, कि हमें शायर debtors से इतना पैसा नहीं मिलेगा, यानि कि benefit हमें नहीं मिलेगा, जाई, provision for obsolete stock भी, exactly, ये भी expectation है, क्या expectation है, कि 1st January को जितना भी stock पढ़ावा था न, ये वाला, 38,000 की inventory पड़ी भी थी, हमने इस inventory के against, ये बात बोजी के हमें ये लग रहा है, कि इस inventory में से 44,000 का stock destroy हो जाएगा, भीकने से पहले, सही है, तो ये भी आपका क्या है, contra-acted की तरह कही है, आपने जिस तरह जहां जहां आप debtors की figure लिखते हो, financial statements में, आप क्या करते हो, debtors minus provision for doubtful debts, इसी तरह जहां जहां आपने stock की figure लिखनी है न, उसमें से आपने उससे related provision की figure को minus करके लिखना है, बस, that's it, ठीक है, तो अब आपके पास SOCI में आए, SOCI में आप opening stock लिखते हो, अब यहां पे, मैंने बाद में यह 30 note की थी, यहां पे थोड़ा typing का error हुआ है, calculation बिल्कुल ठीक हुई भी है, उसमें कोई tensionally बात नहीं है, इस solution के अंदर, यहां पे minus 24,000 लिखा हुए, इसको 44,000 होना चाहिए, यहां पे 344 figure बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहां पे working में थोड़ी सी ambiguity है, ठीक है, इसको आप अपने पास खीक कर लें, क्या हुआ, SOCI के अंदर आप opening stock लिखते हो, opening stock की gross amount कितनी है, 388,000, 388,000, उसमें से आपने क्या minus कर देना है, opening date पे provision क्या था, आपने opening date पे जो stock था, उसमें से आपने opening provision को minus करके, फिर opening stock की figure लिख दी, 3,000, 4,000, इसी तरह, closing stock के पर जब हम आते हैं, तो closing stock के बारे में, एक तो वो कह रहा है कि एक error हो गया, motion, मचे, stock and trade is an alternate term, इसमें confusion वाली कौन सी बात है, trial balance में सिरब अगर inventory लिखा वा है, तो आपको पता है कि inventory, trial balance में जो आती, वो opening inventory होती है, बच्चे, in transit नहीं है ये, in trade है, stock and trade, यानि कि जिसमें आप trading करते हो, वो item जिसकी आप trading करते हो, transit थोड़ी लिखा वाइसमें, in transit का मतलब है कि रस्ते में होना, trade है ये तो, नहीं नहीं नहीं, confused थोड़ी होना है, तो क्या, यसी तो alternate term है ये, stock and trade, inventory, same thing, transit होता है रस्ते वाला, वो आप confused कर गए, insurance and transit, that's something else, transit का मतलब है रस्ता, trade का मतलब है जिसमें आप deal करते हो, चीक है, अब यहाँ पर आए, अब यहाँ पर इत्फाक से, एक error हुआ गए, और वो क्या error हुआ गए, उसने आपको यह बिता दिया, कि जो closing inventory है, उसकी value कितनी है, 350,000, कहां रखा वह है, यह रहा, cost of stock है, तरीफ़र जिसमें 12-16, amounted to 3,65,000, net realizable value of the stock was 350, तो आपने इन दोनों में से lower select किया, और 350 को का कि यह हमारी closing stock है, उपर जबाँ पढ़ते हैं, तो आपको एक error नज़र आया, कि आपने, आपको एक credit sales return हो गई थी, ठीक है, एक तो उसकी आपने double entry नहीं पास किया, यानिकि sales returns, debit और debtor credit किया ही, कितने का, 70,000 का, साथ ही, आपको उसने यह error भी बता दिया, कि जो goods जो return होई थे न, उनकी cost थी 47,000, और the stock is not included in the cost of closing stock, यानि कि, ये जो figure थी आपकी, 365,000, या ये, provision की figure जो आपने select की थी, कि अब ये closing stock की figure आगए, इस amount के अंदर, 47,000 की sales जो return होई थी, उवो वाली inventory शामिल इने है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, अगर ये बात mention ना होई होती न, अगर ये बात mention ना होई होती, हम क्या कहते है, closing stock की figure कितनी है, 350,000, लेकिन अब इसने ये बात mention कर दी है, तो हम कहेंगे कि 350 is not the final figure, 350 plus 47,000, this is the final figure for closing stock, अब यहाँ भी क्या scenario है, आपके पास closing provision भी मौझूद है, है ना, लिखा गा है, provision for obsolete stock is to be created at 47,000, तो पहले तो आपने इतनी बात confirm कर ली, कि पहले हम gross amount of inventory को fix कर ले, वो सही figure आगे, 3,97,000, 350 पता थी, 47,000 उसमें add किया, इतनी बात clear है, तो inventory की amount कितनी आगे, 3,97,000, तो जिस तरह हमने opening inventory में से opening provision माइनस किया था, इसी तरह closing inventory की figure में से भी हमें closing inventory को, closing provision को माइनस करना है, यह जो 47,000 add वा वै, यह वो error की rectification है, sales returns वाली, क्या आपने inventory आपको return होगे थी, लेकिन आपने उसको inventory की value में शामिल नहीं किया, अब हम कर देंगे, तो अगर हमने यह error ना किया होता, तो हमारे closing stock की amount कितनी आ रही होती, 3,97,000, 3,97,000 में से अब आपने क्या minus करना है, closing provision for auxiliary stock, और वो figure आपने लिख देनी है, यहाँ पे, ठीक है, यहां तक clear है, बिसा जल्भी से भी एपोइं इसको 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 इसकास करते हैं, फिर आगे वो क्या कह रहे है, fixed assets are depreciated at 10% per annum using reducing balance method, depreciation on addition is provided from the month in which the asset is acquired, while no depreciation is charged in the month in which the asset is disposed of, on 1st July 2016 a generator which was purchased on 1st January 2013 4 rupees 1 lakh, यानि कि यह पुराने generator की cost है, ठीक है, it was traded in for a new generator, the disposal was not recorded, यानि कि accounting इसकी हमने इस तरह से कर दी, कि जो पुराना generator आपने पुराना generator exchange किया ना, आपके पास से पुराना generator गया, आपने पुराने generator के जाने के azarment को ही entries पास ही नहीं कि, यानि कि उसकी cost को credit नहीं किया, उसके accumulated depreciation को debit नहीं किया, reverse करना होता है ना, सारी चीज़ों को book से निकालना होता है, तो आपने पुराने generator से related को ही double entries पास ही नहीं कि, लेकिन आपने आपने क्या किर दिया, and the generator was capitalized at 5 लाग, और नए generator, obviously, कौन सा generator capitalized किया, नया वाला generator, जो नया वाला generator आपने आता वा दिखाया, और कितने पे दिखाया, 5 लाग आपने capitalized किया, अब देखतें कि 5 लाग क्या थी, cost of new generator थी भी या नहीं, तो 5 लाग वाज जस्टी अमाउंट of cash paid, आपनों को मैंने formula करवाया वैसका, cost of new asset क्या होता है, trade and allowance plus cash paid, इसमें इसने क्या कर दिया, सिर्फ cash paid की figure को देखा, और ये figure इसने capitalized कर दी, capitalized करना कितने पे चाहिए था, नया generator की cost कितनी है, 5,35,000, यहां तक बात clear है, तो आपने क्या किया है, 5,00,000 की हद तक तो आपने capitalized कर दिया, 35,000 को भी capitalized करना था, आपने वो नहीं किया, आगे देखते हैं, cost of installation of the generator, amounting to rupees 30,000, was debited to office and administration expenses, इसका क्या मत्वाब हुआ, हमने पुरी list पड़ी थी, उसमें installation cost को भी generator की cost का पार्ट बनाना चाहिए था, in other word, नया generator की cost total कितनी थी, 5,65,000, 5,00,000, प्लस 35,000, प्लस 30,000, installation charges, हमने generator को capitalized कितने पे किया है, 5,00,000 पे, करना कितने पे चाहिए था, 5,65,000 पे, तो हमने 65,000 से generator को under recapitalize किया हुए, तो अब हम क्या कर देंगे, देखें, यहां पे जो trial balance में आपको figure दी हुई है, fixed asset की cost की, इसका मतलब यह हुआ, इस 1750,000 में, सिरफ 5,00,000 की amount add हुई है, हमें क्या करनी है, 65,000 की further add कर देनी है, ठी करने के लिए, इस error को, यहां तक clear है सब बाज, साथ ही, 1750,000 क्या हुआ था, पुराने generator की disposal तो दिखाई नहीं थी, अगर दिखाई होती, तो हमने 1 lakh, जो के पुराने generator की cost थी, हमने 1 lakh को create site पे दिखाना था, हमने नहीं दिखाया, हमने disposal तो रेकवाड ही नहीं किया, हमने asset treatment की रिस्टर आमने सर्व एक नया asset खरीदा है, बस, ठीक है, और उसके बदले 5,000,000 की payment की है, डबर NB क्या पास कर दी हमने, bank credit, 5,000, और generator credit, debit, यानि कि fixed asset आपने debit किया, 5,000,000 से bank को create कर दिया, हालाएं कि आपको पता लग गया है कि different amount से debit होना थी, जब fixed asset की account को, ठीक है, और आपने पुराने generator की cost को minus होते वे नहीं दिखाया, अब आपने fix कर लिया, इसको आपने आप दिखा दिया, अब जो आपके पास carried down आएगा, 1715000, 0, वो आपका बिल्कुल ठीक होगा, ठीक है, इसमें नया generator भी सही figure पे आगया, और पुराना generator की भी आपकी book से निकल गया, अब आते हैं जड़ा नीचे, इसी तरह accumulated depreciation का, अब देखें, accumulated depreciation में आपको opening balance given है, साल के पहले दिन का, यानि कि इस साल का आपने depreciation expense तरह से recording ही किया हुआ, है ना, अच्छी बात हो गई, ना गलत record हुआ, ना इसको fix करने की ज़एपड़ी, हम एक अच्छा ही सही depreciation expense calculate करनेंगे, best हो गया यह तो, आपने 350,000 लिखा, credit side पे, ये two cents में opening balance है, है ना, फिर आपने क्या करना है, आपने calculate करना है, अब आपने एक disposal भी कर रहे हो ना, disposal कर रहे हो, पुराने generator की, आपने 30 जून 2016 तक की accumulated depreciation निकालनी है, क्यों, आप exchange कर रहे हो, 1st July 2016 को, और आपकी जो depreciation की policy है, वो आपको यह कहता है, no depreciation is charged in the month investor asset is exposed off, तो जो पुराना generator है वाँ के पास, जुलाए के महीने में जा रहे है, लेकिन आपने जुलाए के महीने के, एक दिन की भी depreciation निकाल्कुलेट करना है, तो जून तक ही आके हम रुप जाएंगे, यह पुराना generator आपने खरीदा कब था, 1st January 2013 को, कब तक इस्कबाल किया, 30 जून 2016 तक, आपने 1st January 2013 से लेके, 30 जून 2016 तक, एक लाए के उपर calculate करना है, कि accumulated depreciation थी कितनी, वो आएगी आपके पास, 30745, कहां से आई, यहां से आई, calculation भी भी गी है, क्या आपने खरीदा कब था, 2013 में, cost थी इसकी, एक लाख रुपे, नई, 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 अगर trial balance में, accumulated depreciation का account ना हो, लेकिन depreciation expense फिर भी आएगा, naturally सी बात है, इसका मतलब है, हम single account method follow कर रहे हैं, इसका मतलब है, कि हम अलग से, accumulated depreciation का account नहीं बना रहे हैं, और पिछले सालों की, इतनी भी accumulated depreciation थी ना, उसको हमने cost में से ही, cost के account में ही adjust किया हुए, यानि कि अब cost का account अलग और accumulated depreciation का अलग नहीं है, single account है उस fixed asset के लिए, और वो है WDB पर, ठीक है, और अगर इस साल की depreciation expense, trial balance में आ रही है, इसका मतलब है, कि हमें अब दुबारा से calculate करके, दुबारा से इसको credit नहीं करना, ठीक है, सारा काम automatically हुआ है, हमें additional कुछ भी नहीं करना, हाँ, अगर वो depreciation expense इस साल का गलत calculate हुआ है, उसमें अगर कुछ errors है, बस वो fix करने हैं, बस, और कुछ नहीं करना, मैंने कि उसको from the scratch, सारा काम नहीं करना, सिरफ errors की fixing करनी है, बस, ठीक है, अगर depreciation expense नहीं है, ठीक है, तो हम कहेंगे कि हमें from the scratch, इस पूरे साल का calculate करना है, ठीक है, अच्छा, तो यह वाली working I hope समझ में आ गई होगी, ठीक है, क्या आपने वन लाक एस को शुरू किया था, for the year, 2013 में depreciation कितना आया, 10%, साल के पहले जनाब का accounting year है, January to December, तो 2013 में यह पूरा asset जो यह पूरे साल इस्तमाल हुआ, वन लाक के ओपर 10% depreciation हुआ, accumulated depreciation भी 10,000 है, तो इस साल के आखरी दिन, scaring value कितनी होगे, netbook value कितनी होगे, 90,000, अगले साल क्या होगा, 90,000 पर 10% depreciation चार्ज होगा, accumulated depreciation अब आपके, 19,000 बन गया, तो इस date तक, 30745 तक की आप, चाहें तो इन सब को add कर दें, answer यह यह आएगा, 30745 चीक है, तो अब आपने क्या करना है, सही accounting करनी है, 30745 तो आपने यहाँ पर credit कर दिया, depreciation expense for the year पर आज़ें जल्दी से, ठीक है, अब हमने क्या करना है, अब आपको पता है कि ठी, depreciation expense आपने तीन categories के अलग-अलग calculate करना है, disposal और addition पर calculate करना, सबसे असान है, calculate करेंगे all together, आप यह कहेंगे, कि हमारे पास asset आया था, उसकी सही cost थी कितनी, 565, इसी के ओपर depreciation expense चार्ज होना चाहिए, 10% into 6 by 12, तो जो नया generator आ रहा है, exchange के थूँ, उसके ओपर depreciation expense, 6 महिने, July, August, September, October, November, December, ठीक है, 1st July को वो आ रहा है, तो July से लेके December तक की depreciation इस पर चार्ज कर दी थे, जो पुराना generator था, वो भी आपने 6 महिने इस्तमाल किया था, लेकिन January से June, राइट, उसकी opening accumulated depreciation कितनी थी, उसके लिए पहले आप निकालेंगे, जी आपने opening accumulated depreciation निकाली, opening netbook value चाहिए बिसिकली आपको, cost उसकी थी, एक लाख रुपे, इस साल के पहले दिन तक, कितना accumulated depreciation था, 27,100, या अगान, आपने calculation कर ली थी, पिछले तीन सालों की आपने total कर ली, depreciation, कितनी आई, 27,100, आपने का, इस साल के पहले दिन, इसकी कितनी थी netbook value, cost में से minus करेंगे, multiplied by 10%, multiplied by 6 by 12, यहां तक clear है, ठीक है, बस इसको आगे दिलू, इसको ignore कर दू, ठीक है, कल यह हो गया, आगे कौन ता question कह रहा है अप, question number 2 में 0.7, अच्छा, question number 2, का 0.7567, a refund of, to a credit customer, Zen was made through check of 2979, this payment was correctly recorded in cash book, and in Zen's individual account, यानि के, इसमें, subsidiary लेजर आपका बिल्कोई ठीक है, डबल एंची क्या पास्वनीच चाहिए इसकी, bank credit और, customers, debtors, control account debit, है ना, आप refund कर लिए हो, मौसेन, बचे, refund वाली situation हमने पढ़ी भी है, आपका कोई debtor था, अब आपने देखो, बचे देखो, इसमें आपने question नहीं करना, कि याँ पर credit customer आगया, credit customer ने तो हमसे उधार पर लिया होगा, refund का क्या situation है, उसने हमसे ठीक है, वो उधार पर वो ऐसा बन्दा है, जो हमसे उधार पर चीज़े खरीदता है, हुआ गया होगा, हो सकता है, उसने हमें किसी point in time पर access payment कर दियो, पस उसकी अब हमसको refund कर रहे हैं, आपने question के logic पर नहीं चाना, जो बात बोली हुई है, उसी को follow करना है, आप जैन को कोई refund कर रहे थे बास, उसकी double entry क्या पास होनी चाहिए थी, नहीं, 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 तो अब देखो सिनारियों बनाऊना, ठीक है वो credit customer है, credit customer का क्या मतलब है, वो कभी payment नहीं करता, नहीं, करता तो है, credit customer होने का मतलब क्या है, कि वो जब आपसे खरीता है, वो उधार पे खरीता है, लेकिन वो payment भी करता है, लेकिन बाद में, तो हो सकता है, उसने कभी आपको जब payment की हो, तो आप उसने आपको access payment कर दी हो गलती से, और अब आप उसको refund कर रहे हो, तो आप यही करोगे ना, कि जैन का नहीं मेरा उधार पे लेता है, मेरे से चीज़े नॉर्मली, अब मैं उसको कोई चीज refund कर रही हो, वो सकता है, उसने मुझे कोई चीज खरीद के वापस कर दी हो, और उसके पैसे भी उसने बाद में दे दी हो, तो अब हम उसको पैसे रापस कर रहे हैं, बाद तक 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 तो आपने क्या करना है, इसके अंदर पटेज account के अंदर इसमें recording हो गए थी, अब आपने इसको छीख करना है, asset की written down value is the netbook value, मैंने आप कुछ आद इसके terms बताये हैं, carrying amount, written down value, netbook values, the same thing, cost minus accumulated depreciation, ठीक है, और जलें जल्दी से और पूचे हैं, जबदाएस चलें, best हो गया, कितने अपने आपको आपने mark किया है, marking scheme को देखते हैं, अभी करोगे, चलो, ठीक है, मुझे जुरूर आपने share करना है, ठीक है, मतलब अगर खुदाना कासा, mark सचे भी नहीं आए, फिर भी मुझे बता देना, ठीक है, ताकि हम भी discuss कर लेंगे, कहां पर issues आ रहे हैं, क्या मसला है, और बस, I hope सारा बिल्कुल ठीक ठाक जा रहा होगा, सब ठीक ठाक जा रहा है, त्यारी पकी है, बाट सारे सब्जेक्स की भी, ठालें, बाट बिल्कुल जरूर, दुआ हैं तो मैंशा आप लों के साथ है, जो लोग रिकॉर्डिंग भी सुन रहे हैं, अगर नसीब में आवा तो मुलगात होगी, ठीक है, ओके फेर, अला आफेर,